बिहार में आकाशिय बिजली गिरने की वजह से गुरुवार को अभी तक 14 लोगों की मौत हो चुकी है आपदा प्रबंधन विभाग ने भी वज्रपात का अलर्ट जारी किया है मधेपुरा जिला के सदर प्रखंड मुरली गंच कूमा खंड में वज्रपात गिरने की चेतावनी जारी की गई है इसके साथ ही लोगों से अपने घरों में रहने की अपील की गई है वहीं दूसरी और समस्तिपूर में आकाशिय बिज्री गिरने से अलग-अलग जगों पर पांच लोगों की मौत हुई है बताया जा रहा है कि समस्तिपूर के रोसडा में तीन, पूसा के मोरसन में एक, भूईधारा में भी एक व्यक्ति की मौत हुई है समस्तिपूर में आकाशिय बिज्री गिरने से जिन पांच लोगों की मौत हुई है उनमें दो बच्चे भी शामिन है आकाशिय बिज्री से मारे गए लोगों की परिजनों को आर्थिक सहायता पहुचाने के लिए नितीश सरकार की ओर से 4-4 लाख रोपए का मुआवजा देने का फैसला लिया गया है झाल, कि झाल